क्या फिल्म में खिलेगी चांद नवाब की कमी? बदला गया bajrangi bhaijaan का नाम, सलमान ने किया अनएक्सपेक्टेड अनाउंसमेंट। क्या फिल्म में खलेगी नवाजुद्दीन की प्रेजेंस? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है बॉलीग्राड स्टूडियोज में। सलमान खान इन दिनों फिर से चर्चाओं में आ गए हैं। जी हाँ, ऐसे इसलिए भी है क्योंकि वो बड़े पर्दे पे किसी न किसी रूप में फिर से धमाल मचाते दिखने वाले हैं। सबसे ज्यादा वो सुर्खियों में इसलिए भी है क्योंकि वो कैमियो अवतार में दीपिका, जॉन और शाहरुख खान की आने वाली फिल्म पठान में दिखने वाले हैं। और इसे इतनी बड़ी बात इसलिए मानी जा रही है क्योंकि इस जोड़ी के सिल्वर स्क्रीन पर दिखने के बाद दोनों के बीच लंबी चली दुश्मनी का ऑफिशियल एंड माना जाएगा। और अगर आप bajrangi bhaijaan के फैन हैं तो ये जान लीजिए कि ये न्यूज़ आपको काफ़ी खुश कर देगी। जी हाँ, क्योंकि कुछ ही दिन पहले सलमान खान काफ़ी सुर्खियों में इसलिए भी थे क्योंकि उन्होंने bajrangi bhaijaan 2 की अनाउंसमेंट कर दी थी। उनकी ये अनाउंसमेंट दर्शकों के सामने आउट ऑफ नोवेयर आई। लेकिन दुख की बात यह है कि bajrangi bhaijaan का नाम सेम नहीं रहेगा। इसके सीक्वल को दूसरा नाम से रिलीज किया जाएगा जिसमें नाम पवन पुत्र भाईजान होगा। जैसा कि हमने आपको बताया कि bajrangi bhaijaan 2 की अनाउंसमेंट सलमान ने काफ़ी अनएक्सपेक्टेड और सरप्राइजिंग तरीके से की और ये इतना बड़ा सरप्राइज हो गया कि फिल्म के मेकर्स को भी नहीं पता था कि सलमान कुछ ऐसा करने वाले हैं। फिल्म के writer KV Vijayendra Prasad ने ये साझा दिया कि 2018 में जहां वो सलमान के पास अपने स्क्रिप्ट लेके गए थे, तब सलमान ने इस प्रोजेक्ट पे कुछ नहीं बोला था, ना हाँ और ना ही ना, लेकिन उन्होंने एकदम से इस प्रोजेक्ट के अनाउंसमेंट कर सबको दंग कर दिया था। फिल्म के डायरेक्टर कबीर खान से भी जब इस प्रोजेक्ट पे कुछ भी पूछा जा रहा था तो उनका ये कहना रहा हमेशा कि फिल्म के बारे में वो कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकते, जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो सलमान ही देंगे। तो फिल्म bajrangi bhaijaan में इसके टाइटल के अलावा काफ़ी और चेंजेस भी आएंगे, जिसमें से सबसे बड़ा चेंज होगा फिल्म में नवाजुद्दीन सिद्दीकी की एब्सेंस। जी हाँ, bajrangi bhaijaan के फैंस का दिल काफ़ी सैड हो जाएगा जब उन्हें चांद नवाब फिल्म के सीक्वल में नहीं दिखेंगे। पिछले दिनों ऐसे खबरें काफ़ी ज़्यादा उछाल पे थी। हालांकि अभी इस खबर पर फिल्म के मेकर्स की तरफ से कुछ भी नहीं बोला गया है, तो अभी भी दर्शकों के लिए ये एक उम्मीद की किरण है। फिल्म की मेकिंग जल्द स्टार्ट होने के आसार पे है और इसकी रिलीज डेट के अनाउंसमेंट का भी सभी को बेसब्री से इंतजार है। देखना ये दिलचस्प होगा कि क्या सलमान और ज्यादा एक्साइटमेंट और सरप्राइज के साथ आते हैं क्या फिर से नजर। क्या आपको लगता है कि नवाजुद्दीन की फिल्म से एब्सेंस कर सकती है फिल्म को इफेक्ट?